सो हेलो गाइस, तो Weekly Current Affairs वाले वीडियो में नवंबर मंथ के दूसरे वाले हफ्ते का ये हमारा सेकंड वाला पार्ट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इसको स्टार्ट करते हैं। तो इंपॉर्टेंट डे वाला प्रश्न है आपका। प्रश्न क्या है? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 नवंबर को। तो इसे हर साल भारत में 11 नवंबर को मनाया जाता है नेशनल एजुकेशन डे के रूप में। और 11 नवंबर को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि ये दिन स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद का जन्मदिन होता है। वैसे एक अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी होता है जो हम हर साल 24 जनवरी को मनाते हैं, तो वो भी याद रखना। अच्छा, वैसे 24 जनवरी को एक और डे मनाया जाता है, अगर आपको याद है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कौन सा डे है वो। फिर अभी बहरीन के प्रधानमंत्री का निधन हो गया, नाम बताइए उनका। आंसर होगा शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा, बहरीन के प्रधानमंत्री थे ये। और याद रखना ये दुनिया के सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री पद पर बने रहे थे। 1971 से बहरीन के ये प्रधानमंत्री थे। अभी 84 ईयर की उम्र में इनका निधन हो गया। बाकी अल्सेन ओट्टारा आइवरी कोस्ट के प्रेसिडेंट बने, लुइस अर्से बोलीविया के प्रेसिडेंट बने और वेवल रामकलावन सेशल्स के प्रेसिडेंट बने। बहरीन की अगर बात करेंगे, इसकी कैपिटल मनामा है, करेंसी है बहरीनी दिनार। फिर है दुनिया के सबसे कम उम्र के कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन बन गए? तो आंसर होगा अरहम ओम तलसानिया। तो गुजरात के रहने वाले हैं ये अरहम ओम तलसानिया। ये मात्र छह साल के हैं और अभी इन्होंने पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की परीक्षा पास कर ली और दुनिया के सबसे कम उम्र के कंप्यूटर प्रोग्रामर होने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया। ये वैसे सेकंड क्लास में ही पढ़ते हैं, देखिए आप। और इसी के साथ इन्होंने पाकिस्तान मूल के सात साल के ब्रिटिश लड़के मोहम्मद हमजा शहजाद का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। तो इनका नाम याद रखना। बाकी आलिया जफर ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की पहली महिला निदेशक बनी अभी। प्रियंका राधाकृष्णन न्यूजीलैंड की पहली भारतीय मंत्री बनी थी ये न्यूजीलैंड में। और हरप्रीत सिंह अलायंस एयर की सीईओ बनी है। और इनका नाम खास क्यों है? क्योंकि हमारे देश में विमानन क्षेत्र में किसी भी एयरलाइन की पहली महिला सीईओ हैं ये। फिर है Thavasamy life and skills through the lens of Ramayana, इस बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा रलाबांदी श्रीराम चक्रधर ने। तो अभी हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है एम वेंकैया नायडू जी, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया है जिसका नाम है Thavasamy life and skills through the lens of Ramayana. और इस बुक को लिखा है रलाबांदी श्रीराम चक्रधर ने और इस बुक के सहलेखक हैं अमारा शारदा दीप्ति। तो ये जो बुक है ये रामायण की कहानी को एक पिता और बेटी के बीच एक संवाद के रूप में प्रस्तुत करती है। बाकी अनुपम खेर ने एक बुक लिखी थी अभी, your best day is today, और सरबप्रीत सिंह ने लिखी थी night of the restless spirit, और टी बंदोपाध्याय ने लिखी थी pandemonium the great Indian banking tragedy.
फिर एक किस देश के राष्ट्रपति ने महात्मा गांधी पर एक पुस्तक जारी की है? तो आंसर होगा नेपाल। तो नेपाल के जो प्रेसिडेंट हैं विद्या देवी भंडारी, उन्होंने महात्मा गांधी जी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती को चिन्हित करने के लिए महात्मा गांधी जी पर एक बुक रिलीज की है। ये बुक नेपाली भाषा में है और इसे अभी काठमांडू में भारतीय जो राजदूत है वहां पे विनय मोहन क्वात्रा, उनकी उपस्थिति में इसको लॉन्च किया गया। अच्छा, बुक का नाम क्या है? बुक का नाम मैले बुझेको गांधी है, मतलब the Gandhi as I understood. देखो नेपाल की बात कर लें तो कैपिटल काठमांडू है, नेपाली रुपया करेंसी है। यहाँ के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली हैं और प्रेसिडेंट हैं विद्या देवी भंडारी। फिर है किस राज्य ने सेचा समाधान मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो आंसर होगा उड़ीसा। तो उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उन्होंने अभी सेचा समाधान नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो ये जो एप्लीकेशन है किसानों के सामने जो सिंचाई से संबंधित परेशानियां आती है, तो अब किसान इस एप्लीकेशन की मदद से अपनी समस्याओं का समाधान पा सकेंगे। मतलब अब उन्हें किसी भी कार्यालय में खुद जाने की जरूरत नहीं है, एप्लीकेशन खोलो, उनकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है। नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हो गए और गणेशी लाल गवर्नर है। फिर है अगले साल फरवरी में किस भारतीय शहर में अंतर्राष्ट्रीय बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा? तो आंसर होगा गोरखपुर। तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में फरवरी 2021 में इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा। तो ये बर्ड वॉचिंग के लिए रामगढ़ ताल झील में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों को आकर्षित करेगा ये फेस्टिवल, और ये बर्ड फेस्टिवल क्षेत्र में इकोसिस्टम को भी बढ़ावा देगा। अच्छा, उत्तर प्रदेश का ये जो शहर है मुरादाबाद अभी न्यूज में था, क्योंकि अभी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने प्रदूषण के लिहाजा से देश में इसे पहले स्थान पर रखा है, यानी कि सबसे ज्यादा प्रदूषण है यहाँ पे इसके अनुसार। फिर अभी किस बैंक ने national common mobility debit card को लॉन्च किया? तो आंसर होगा कर्नाटक बैंक। तो कर्नाटक बैंक ने national common mobility debit card को लॉन्च किया है। अच्छा, ये है क्या? तो ये बैंक का पहला contactless debit cum prepaid RuPay card है और एक अंतर ऑपरेटिव परिवहन कार्ड भी है। तो इसमें आपको कई तरह की सुविधाएं मिलेंगी, तो आप इसे एक तरह से वन नेशन वन कार्ड भी कह सकते हो। इसमें पॉइंट ऑफ सेल मशीन पर डेबिट कार्ड को बिना मशीन में डाले आप पेमेंट कर पाओगे, मतलब कॉन्टैक्टलेस पेमेंट आप कर पाओगे। देखो कर्नाटक बैंक का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और अभी इसके एमडी सीईओ का नाम न्यूज़ में था, उनका नाम महाबलेश्वर एमएस है, क्योंकि इनका जो कार्यकाल है ना वो तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया था। बाकी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, वैसे तो इसके नए चेयरमैन बन गए दिनेश कुमार खारा, लेकिन अभी टाइटन के साथ मिलकर के देश की पहली कॉन्टैक्टलेस पेमेंट घड़ी इन्होंने लॉन्च की थी टाइटन पे नाम से। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक अपनी तरह का पहला कॉन्टैक्टलेस डिजिटल सुविधा सेफ पे को इन्होंने लॉन्च किया था। बाकी इंडसइंड बैंक आरबीआई के अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क पर लाइव होने वाला ये देश का पहला बैंक बना। फिर अभी किसे भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो इस ऑप्शन में जाएंगे तो आंसर आपका सुनील शेट्टी हो जाएगा। बॉलीवुड एक्टर है सुनील शेट्टी और कोविड 19 में राहत प्रयासों में उनके योगदान के लिए ये प्रतिष्ठित सम्मान इनको मिला है और ये सम्मान इनको दिया है महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी ने। अच्छा, डेली आप लोग हमारा Current Affairs का लेक्चर देखते होंगे तो इस प्रश्न से आपको याद आता होगा कुछ। अभी यही सम्मान एक और जने को मिला है, वो प्रश्न मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन अगर आपको पता है कि वो किसको मिला है, हिंट दे देता हूं, वो एक एक्ट्रेस है। अब बताओ, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। बाकी सुनील शेट्टी की बात करेंगे, ये नाडा के भी अभी ब्रांड एम्बेसडर बने थे, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है विश्व निमोनिया दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 नवंबर को। हर साल 12 नवंबर को ये वर्ल्ड निमोनिया डे के रूप में मनाया जाता है। अच्छा, वैसे 12 नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस, पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे के रूप में भी मनाया जाता है। तो ये दोनों आपको डे याद रखने 12 नवंबर से। फिर है अभी इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा चेन मेंग ने। दुनिया की number one table tennis player हैं ये चेन मेंग, जो कि चाइना के टेबल टेनिस प्लेयर हैं, नाम से ही समझ गए होंगे। और अभी इन्होंने अपना पहला आईटीटीएफ महिला विश्व कप टेबल टेनिस खिताब जीत लिया है। तो ये जो international table tennis federation women's world cup है, यह भी चाइना के वहाई में हुआ, जो कि इसका 24वां संस्करण था। अच्छा, टेबल टेनिस से ये दो नाम और याद रखो, अभी न्यूज़ में थे ये नाम। मणिका बत्रा का नाम तो इसलिए न्यूज़ में था, अभी राजीव गांधी जो खेल रत्न पुरस्कार दिए गए 5 खिलाड़ियों को, उसमें से एक ये भी थी। और पौलमी घटक, ये वैसे तो भारतीय टेबल टेनिस प्लेयर हैं, लेकिन अभी इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी थी। अच्छा, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको लॉजेन स्विट्जरलैंड में। फिर है किसने माजी भिंत बुक को रिलीज किया? तो आंसर होगा भगत सिंह कोश्यारी ने। तो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं ये भगत सिंह कोश्यारी, और अभी इन्होंने मुंबई के राजभवन में माजी भिंत नाम की बुक को रिलीज किया है। इस बुक को लिखा है पूर्व शिक्षा मंत्री राजेंद्र दर्डा ने। माजी भिंत का मतलब होता है मेरी दीवार। तो ये जो बुक है राजेंद्र दर्डा के सेलेक्टेड फेसबुक पोस्टों का कलेक्शन है जो उन्होंने पिछले 4 सालों में पोस्ट किए हैं। बाकी देखो, हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji ने अभी एक बुक रिलीज की थी, हमने पढ़ा भी था पीछे। क्या नाम था बुक का? Tavasmi life and skills through the lens of Ramayana. बाकी आनंदीबेन पटेल मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं, इन्होंने एक बुक रिलीज की थी बाय बाय कोरोना नाम से। और हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं, इन्होंने कौन सी बुक रिलीज की अभी? कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग एंड चेंजिंग नाम की बुक को इन्होंने रिलीज किया हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji के तीन साल पूरे होने पर एज अ वाइस प्रेसिडेंट। और वैसे अभी इन्होंने अ बुके ऑफ फ्लावर्स नाम की बुक को भी रिलीज किया था। फिर है फॉरेस्ट स्टाफ के लिए कोविड 19 के खिलाफ बीमा कवर प्रदान करने वाला पूर्वोत्तर का पहला टाइगर रिजर्व कौन सा बना? तो आंसर होगा पक्के टाइगर रिजर्व। तो अरुणाचल प्रदेश का जो पक्के टाइगर रिजर्व है ये पूर्वोत्तर के आठ राज्यों में ग्रीन सैनिकों को कोविड 19 के लिए बीमा कवर प्रदान करने वाला पहला टाइगर रिजर्व बन गया है। तो ये जो फॉरेस्ट गार्ड होते हैं ना, ये भारत के वन्य जीवों के मामले में सबसे फ्रंट लाइन सैनिक होते हैं और वन्य जीव संरक्षण का श्रेय इन्हीं को दिया जाता है। अच्छा, पन्ना टाइगर रिजर्व ये भी न्यूज में था, ये मध्य प्रदेश का है, इसे यूनेस्को की world network of biosphere reserve की सूची में शामिल किया गया। इस तरह से ये भारत का बारहवां और मध्य प्रदेश का तीसरा टाइगर रिजर्व बना था। और ये पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश का है। अरुणाचल प्रदेश जिसके मुख्यमंत्री पेमा खांडू हैं, बी डी मिश्रा गवर्नर हैं। फिर है किस राज्य ने देश में एमएसएमई के तहत रोजगार प्रदान करने के मामले में शीर्ष स्थान प्राप्त किया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो लॉकडाउन के समय लाखों मजदूरों को रोजगार देने में राज्यों ने अपने स्तर पर प्रयास किए थे, तो उन प्रयासों के परिणाम के आधार पर अभी आरबीआई ने एक रैंकिंग जारी की है कि एमएसएमई के जरिए रोजगार देने में कौन सा राज्य किस स्थान पर रहा। तो उसमें महाराष्ट्र टॉप पे रहा, सेकंड पे तमिलनाडु था, तीसरे पे गुजरात था, चौथे पे मध्य प्रदेश और पांचवें पे उत्तर प्रदेश रहा। एमएसएमई मतलब होता है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज, जिसके मंत्री नितिन गडकरी जी हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है नागपुर। फिर अब दूसरे विश्व स्वास्थ्य एक्सपो का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा वुहान, चीन में। तो चाइना के वुहान में अभी 11 नवंबर को दूसरे विश्व स्वास्थ्य एक्सपो का उद्घाटन किया गया था। देखो चाइना की कैपिटल बीजिंग है, करेंसी है रेनमिनबी और प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। फिर है भारतीय नौसेना ने किस नाम से पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी को लॉन्च किया? तो आंसर होगा वागीर। तो अभी भारतीय नौसेना की पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी वागीर को अभी 12 नवंबर को ही मुंबई के मझगांव डॉक से लॉन्च किया गया था। तो हमारे जो रक्षा राज्य मंत्री हैं श्रीपद येसो नायक, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस पनडुब्बी को लॉन्च किया। अच्छा, वागीर मैंने आपसे क्या कहा, भारत में बन रही छह कलवारी श्रेणी की पनडुब्बियों का ये हिस्सा है। बाकी अगर छह स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों की बात करेंगे तो उनमें पहली थी आईएनएस कलवारी, जिसे 2017 में लॉन्च किया गया था। दूसरी थी आईएनएस खंडेरी, तीसरी थी आईएनएस करंज, चौथी थी आईएनएस वेला और ये और पांचवी रही ये आईएनएस वागीर। अच्छा, नेवल चीफ कौन है हमारे? करमबीर सिंह है। राकेश कुमार भदौरिया तो हमारे एयर चीफ मार्शल है, आर्मी चीफ हमारे मनोज मुकुंद नरवणे हैं। फिर अभी किस बैंक ने एमएसएमईज के लिए स्मार्ट हब मर्चेंट सॉल्यूशन 3.0 को लॉन्च किया? तो आंसर होगा एचडीएफसी बैंक ने। तो अभी एचडीएफसी बैंक ने स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए स्मार्ट हब मर्चेंट सॉल्यूशन 3.0 को लॉन्च करने की घोषणा की है। तो ये समाधान व्यापारियों और स्वनियोजित पेशेवरों को तुरंत चालू खाता करंट अकाउंट खोलने और ऑनलाइन भुगतान स्वीकार करने में सक्षम बनाएगा। एचडीएफसी बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। एमडी सीईओ इसके नए बन गए अक्टूबर में, शशिधर जगदीशन नाम है। वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड इसकी टैगलाइन है। और अभी एचडीएफसी बैंक के चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बने थे रमेश लक्ष्मी नारायण। और बाकी इन तीनों बैंक के बारे में मैं आपको पीछे क्वेश्चन में बता चुका हूँ, तो अभी बढ़ते हैं आगे। फिर है किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा खिलौना संग्रहालय बनाया जाएगा? तो आंसर होगा गुजरात। तो अभी गुजरात सरकार ने दुनिया के सबसे बड़े खिलौना संग्रहालय का निर्माण करने की योजना बनाई है, जिसमें देश भर के 11 लाख खिलौनों का प्रदर्शन किया जाएगा और इसे बनाने की जो लागत आएगी वो पंद्रह हजार करोड़ रुपए होगी। अगले तीन चार सालों में इसे पूरा कर लिया जाएगा। गुजरात की बात करेंगे, देखो गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, मुख्यमंत्री विजय रूपानी है और गवर्नर है आचार्य देवव्रत। फिर है किस मंत्रालय ने लोकल फॉर दिवाली अभियान को शुरू किया? तो आंसर होगा कपड़ा मंत्रालय ने। तो इसमें क्या था, इसमें कपड़ा जो मंत्री है स्मृति ईरानी, उन्होंने लोगों से अपील की कि वे स्थानीय बुनकरों और कारीगरों का समर्थन करने के लिए स्थानीय वस्त्र और हस्तशिल्प वस्तुओं को खरीदकर और उपहार में देकर अपनी दिवाली मनाएं। तो कपड़ा मंत्री कौन है हमारी? स्मृति ईरानी है। शिक्षा मंत्री हमारे रमेश पोखरियाल निशंक हैं, पर्यावरण मंत्री हमारे प्रकाश जावड़ेकर जी हैं और स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। फिर है वर्ल्ड काइंडनेस डे, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेरह नवंबर को, यानी कि विश्व दयालुता दिवस। और इसकी थीम रही थी the world we make inspire kindness. अच्छा, वैसे आपको बता दूं अभी तेरह नवंबर को हमने राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के रूप में भी मनाया। हर साल तेरह नवंबर को नहीं मनाते, एक्चुअली में धन्वंतरी जयंती, जिसे आप धनतेरस के रूप में जानते हो, तो उसी दिन हम मनाते हैं राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के रूप में। और अभी तेरह नवंबर को यानी कि राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के मौके पर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने Rajasthan और गुजरात में दो आयुर्वेद इंस्टीट्यूट का भी उद्घाटन किया था।
फिर अभी कवि गीतकार जो गुलजार हैं उनके जीवन पर प्रकाशित बुक का नाम क्या है? तो आंसर होगा बोस्कियाना। तो जाने माने भारतीय कवि गीतकार हैं ये गुलजार और इनके जीवन पर लिखी गई बोस्कियाना नाम की नई हिंदी पुस्तक अभी राधा कृष्णन प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित की गई है। तो इस बुक में उनके जीवन के बारे में बताया गया है। आपको बता दूं बोस्कियाना ये मुंबई में गुलजार के घर का नाम है। बोस्कियाना नाम याद रखना भैया। फिर है भारत का पहला चंदन संग्रहालय ये कहाँ पे खोला गया है? तो आंसर होगा कर्नाटक में। तो ये भारत का पहला चंदन संग्रहालय है जो कि कर्नाटक के मैसूर के अशोकपुरम में स्थित अरण्य भवन में स्थापित किया गया। तो चंदन की खेती के महत्व के बारे में किसानों को शिक्षित करने के लिए ये संग्रहालय स्थापित किया गया है। देखो कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है, मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा और वाजूभाई वाला यहाँ के गवर्नर है। फिर है अभिनेता सोनू सूद की आत्मकथा का नाम बताइए जिसे दिसंबर 2020 में रिलीज किया जाएगा। तो आंसर होगा I am no मसीहा। तो एक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं और अब तो समाज सेवी भी बन चुके हैं सोनू सूद, और इनकी बायोग्राफी को अभी दिसंबर 2020 में रिलीज किया जाएगा जिसका नाम है I am no मसीहा। और इस बुक के सहलेखक यानी कि को राइटर हैं मीना अय्यर। तो इस बुक में कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान सोनू सूद के अनुभवों को साझा किया गया है। अभी ये किसके ब्रांड एम्बेसडर भी बने थे? एसर इंडिया के। फिर है अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्रोजेक्ट एयर केयर शुरू किया है? तो आंसर होगा हरियाणा। तो हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने गुड़गांव में बढ़ते वायु प्रदूषण से निपटने के लिए प्रोजेक्ट एयर केयर को शुरू किया है। तो इसमें होगा क्या? इसमें एयर क्वालिटी में सुधार करने के लिए 65 wing augmentation air purifying units को गुड़गांव में हाई एयर क्वालिटी इंडेक्स वाले क्षेत्रों में स्थापित किया जाएगा। मकसद इसका वही है, एयर की क्वालिटी को इंप्रूव करना। देखो हरियाणा की जो कैपिटल है वो चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। फिर है किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने कोविड नाइन्टीन मरीजों को मुफ्त ई वाहन सेवा के लिए जीवन सेवा एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो आंसर होगा दिल्ली। तो अभी दिल्ली के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं सत्येंद्र जैन, उन्होंने ही जीवन सेवा एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो इसके जरिए होम आइसोलेशन में रह रहे कोविड नाइन्टीन के मरीज स्वास्थ्य केंद्र जाने के लिए मुफ्त ई वाहन को बुक कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के थ्रू। जीवन सेवा एप्लीकेशन इसका नाम है। फिर है किस राज्य सरकार ने मिशन रोजगार अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने बेरोजगार युवाओं को नौकरी दिलाने, रोजगार दिलाने के उद्देश्य से ये मिशन रोजगार अभियान को शुरू किया। तो नवंबर 2020 से लेकर मार्च 2021 तक उत्तर प्रदेश के 50 लाख युवाओं को एम्प्लॉयमेंट देने का लक्ष्य रखा गया है इसके अंतर्गत। और ये जो रोजगार होगा ये रोजगार मनरेगा के अलावा होगा। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं।
फिर है हाल ही में अंतरराज्य प्रवासी नीति सूचकांक में कौन टॉप पर रहा? तो आंसर होगा केरल। तो प्रवासी श्रमिकों को आकर्षित करने के मामले में कौन सा राज्य किस स्थान पर रहा है ये बताती है ये रैंकिंग। तो इसमें केरल टॉप पर रहा है। केरल की कैपिटल तिरुवनंतपुरम है। पिनाराई विजयन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं। फिर है हाल ही में प्रधानमंत्री कुसुम योजना का विस्तार किस वर्ष तक कर दिया गया? तो आंसर होगा 2022 तक। तो कुसुम योजना ये बेसिकली किसानों के लिए है। तो इसमें किसान अपनी जमीन पर सोलर पंप लगा करके अपनी खेती की सिंचाई कर सकते हैं। तो इस योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार का जो लक्ष्य है वो ये है कि देश भर में सिंचाई के काम में लिए जाने वाले सभी जो डीजल से चलने वाले हों या बिजली से चलने वाले पंप हों, उनको सोलर एनर्जी से चलाया जाए। तो अभी इसी योजना का विस्तार 2022 तक के लिए कर दिया गया और 2022 तक 30.8 गीगावाट की सोलर एनर्जी को प्राप्त करने का लक्ष्य है, ये ध्यान रखो। तो गाइज ये लीजिए इसी क्वेश्चंस के साथ नवंबर का सेकंड वाला वीक भी हमारा कंप्लीट हो गया। तो अब जाइए crack EXAM एप्लीकेशन खोलिए और वहां पे इन सभी क्वेश्चंस का आप Quiz लगा लीजिए। और एक और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, it's a humble request, please अगर एप्लीकेशन पे कोई एडवर्टीजमेंट आपको दिखते हैं तो एक आध बार उन पे क्लिक जरूर कर दिया कीजिए, क्योंकि आप देख रहे हैं इन वीडियोस में वीकली वीडियोस हो गए, इन पे बिल्कुल व्यूज़ नहीं आ पा रहे हैं, दो तीन हज़ार व्यूज़ आकर के रह जाते हैं। बहुत मेहनत लगती है इन्हें बनाने में। तो इन वीडियोज़ से तो मुझे कोई बेनिफिट नहीं हो रहा है, मेहनत उतनी लगती है, लेकिन आप लोगों के लिए फिर भी इसे कंटिन्यू रखे हुए हूँ। तो प्लीज़ अगर आपके लिए इतनी मेहनत मैं कर सकता हूँ तो आपके सिर्फ दो तीन सेकंड में मानूंगा। अगर एप्लीकेशन पे कोई एडवर्टीजमेंट दिखता है तो उस पर क्लिक ज़रूर करा करें। उम्मीद करूंगा आप मेरी मदद ज़रूर करेंगे। Thank you guys.